हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं PiFi Learning. Psychrometry में हमने अभी तक specific humidity, relative humidity, dry bulb temperature और वेट बल्ब टेम्परेचर को डिस्कस कर लिया है। तो लास्ट क्लास में हमने ड्राई बल्ब टेम्परेचर और वेट बल्ब टेम्परेचर पढ़ा था, तो उसी को कंटिन्यू करते हुए आज पढ़ेंगे हम due point temperature. और न्यूमेरिकल के हिसाब से, न्यूमेरिकल के लिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो का पूरा देखना पड़ेगा आपको, ताकि आपको पता चले कि न्यूमेरिकल्स में कैसे यूज करते हैं due point temperature को। तो चलिए शुरू करते हैं due point temperature. अब आ जाते हैं हम due point temperature पे, dpt. dpt में हमें चाहिए की जरूरत पड़ेगी टीएस डायग्राम की। किसके टीएस डायग्राम की? वाटर की। और वाटर का टीएस डायग्राम हमने कहां पे पढ़ा था? प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस में। और air conditioning के क्वेश्चन करने के लिए, psychrometry के क्वेश्चन करने के लिए सारे कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएं, वो तभी होंगे जब आपको प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस भी अच्छे से आता होगा। तो अगर आपको नहीं आता है तो प्लीज आप पहले जाके प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस देखिए। तो अब यहां पे आ जाते हैं हम टीएस डायग्राम। और जो टीएस डायग्राम है ये किसका बना रहे हैं हम? वाटर का, एयर का नहीं, वेपर फेज में जो वेपर है आपकी उसके लिए। वाटर का जब टीएस डायग्राम बनाया था तो हमने इस टाइप से डायग्राम बन रहा था। ये वाला यहां पर होता है लिक्विड वाटर फॉर्म में, क्या होता है? लिक्विड होता है, लिक्विड फॉर्म में होता है वाटर। यहां पर वेट रीजन होता है, लिक्विड प्लस वेपर होते हैं, और यहां पर क्या होते हैं? वेपर होते हैं। और जो एयर में वेपर प्रेजेंट होते हैं वो आपके सुपर हीटेड स्टेट में होते हैं। ये जगह कौन सी है? सुपर हीटेड स्टेट की। और जब इस कर्व पे आ जाएंगे तो उसको बोलेंगे सैचुरेशन स्टेट। उसको क्या बोलेंगे? Saturation state. तो सुपर हीटेड स्टेट में होते हैं। सपोज कर लेते हैं फिलहाल जो रूम में एयर है और उसमें जो वाटर वेपर मौजूद है वो उसकी स्टेट क्या है? यहां पर है। ये पॉइंट ले लिया हमने, ये वन पॉइंट है। सपोज कर लेते हैं यहां पर इसकी स्टेट है, मतलब यहां पर स्टेट होने का मतलब क्या है? यहां पर ये जो टेम्परेचर होगा और ये इसकी एंट्रोपी होगी और इसके कॉरस्पॉन्डिंग ही प्रेशर होगा। अब इस पॉइंट पे क्या करते हैं हम? प्रेशर चेंज नहीं करते हैं। क्या करते हैं? प्रेशर चेंज नहीं करते हैं, बट टेम्परेचर इसका डिक्रीज करते हैं। विदाउट चेंजिंग प्रेशर हम इसका टेम्परेचर डिक्रीज करते हैं। और विदाउट चेंजिंग प्रेशर आप टेम्परेचर डिक्रीज करोगे तो आपके, आपको पता है कौन सी लाइन आएगी, इस टाइप से एक लाइन आनी स्टार्ट हो जाएगी। आप, क्योंकि मैंने आपको बताया था कांस्टेंट प्रेशर कर्व्स जो होती हैं वो इस टाइप की शेप की होती है। तो कांस्टेंट प्रेशर पे और कूलिंग हो रही है, ये वाली जो कर्व है इसको कह सकते हैं हम this is cooling at constant pressure.
सिर्फ वाटर वेपर की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये कूलिंग होगी कांस्टेंट प्रेशर पे। ये वाली कर्व क्या शो कर रही है आपको? कूलिंग एट कांस्टेंट प्रेशर। और जैसे ही ये सैचुरेशन कर्व के ऊपर पहुंचता है, जैसे ही ये सैचुरेशन कर्व के ऊपर पहुंचता है, इस टाइम पे जो टेम्परेचर होता है, ये जो टेम्परेचर होता है इसको बोलते हैं Due Point Temperature. इसको क्या बोलते हैं? Due point temperature. ये कह सकते हो आप, या इस, इस पॉइंट पे आपने प्रेशर चेंज नहीं किया। किसका प्रेशर चेंज नहीं किया है? वेपर का। और वेपर के प्रेशर को क्या कहते हैं? पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर। यानी कि इस लाइन पे आपका पीवी इक्वल टू कांस्टेंट है, पीवी इक्वल टू कांस्टेंट है इस लाइन पे। तो आप ये भी कह सकते हो कि जब पीवी इक्वल टू कांस्टेंट होगा या इस पार्शियल प्रेशर के कोरस्पॉन्डिंग, इस प्रेशर के कोरस्पॉन्डिंग सैचुरेशन जो टेम्परेचर होगा वो क्या होगा? Due point temperature. देखो इस प्रेशर के कोरस्पॉन्डिंग सैचुरेशन टेम्परेचर यहां पे होगा, इस प्रेशर के कोरस्पॉन्डिंग सैचुरेशन टेम्परेचर ये वाला होगा। और, और भी कर्व अगर आप बनाना चाहो तो बना सकते हो। मान लो सपोज करो इस टाइप से कर्व बनाई आपने, ये कोई प्रेशर है, इस प्रेशर के कोरस्पॉन्डिंग सैचुरेशन टेम्परेचर आपका ये होगा। तो हर प्रेशर के कोरस्पॉन्डिंग एक सैचुरेशन टेम्परेचर आएगा। तो इस, इस प्रेशर के कोरस्पॉन्डिंग जो फिलहाल पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर है पीवी, इसके कोरस्पॉन्डिंग जो सैचुरेशन टेम्परेचर होगा उसको बोलेंगे Due Point Temperature. आया समझ में? तो इसको लिख लेते हैं। कैसे लिखेंगे? It is the temperature, it is the temperature at which water vapour in air starts condensing. अब इस पॉइंट पे आके कंडेंसेशन स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि आप पीछे जाओगे तो क्या होगा, वेपर आपका वाटर में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। आप जब इधर से जा रहे हो तो ये वाटर है, वाटर है, फिर इस पॉइंट के बाद वाटर वेपर में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा, वेपर में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा, वेपर में, और यहाँ पर कंप्लीट वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा और उसके बाद सुपर हीटिंग होती है। ऑपोजिट आओगे तो यहां से वेपर आएगी, वेपर आएगी, वेपर आएगी और यहां पर वाटर मिलना स्टार्ट हो जाएगा, कंडेंसिंग स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद आपको फिर से वाटर मिलता जाएगा, मिलता जाएगा, मिलता जाएगा और इस पॉइंट पे आने के बाद सारी की सारी वेपर फिर से वाटर में कन्वर्ट हो जाएगी, तो कंप्लीट वाटर आपको मिल जाएगा। ये कूलिंग वाली है और ऊपर जाओगे तो हीटिंग हो रही है, ऊपर जाओगे तो हीटिंग हो रही है और इस डायरेक्शन में आओगे तो कूलिंग हो रही है। तो यहां पर आपने इसको कूल किया है और कूल करने के बाद जैसे ही वाटर वेपर जो थे वो कंडेंस होना स्टार्ट हो गए, उस टाइम पे जो टेम्परेचर होता है उसको बोलते हैं Due Point Temperature. या दूसरा जो हमने डिस्कस किया था कौन सा, इस पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर के कोरस्पॉन्डिंग, इसके कोरस्पॉन्डिंग सैचुरेशन टेम्परेचर को क्या कहेंगे, Due Point Temperature. और, और, और में क्या लिख सकते हैं हम, और it is the, it is the saturation temperature, it is the saturation temperature corresponding, corresponding to partial pressure of vapour. Partial pressure of vapour के कोरस्पॉन्डिंग जो सैचुरेशन टेम्परेचर होगा उसको भी हम कह सकते हैं कौन सा टेम्परेचर है ये, Due Point Temperature. तो ये Due Point Temperature हुआ। अब फिर से थोड़ा सा और डिस्कस कर लेते हैं। क्या डिस्कस करते हैं कि जब एयर आपकी सैचुरेटेड हो, जब एयर आपकी सैचुरेटेड हो तो उस टाइम पे क्या होता है। देखो एयर जब सैचुरेटेड होगी तो फिर से टीएस डायग्राम बना लेते हैं। एयर जब सैचुरेटेड होगी तो वो वन पॉइंट है ना, सुपर हीटेड रीजन में नहीं आएगा। सैचुरेटेड, सैचुरेशन कर्व कौन सी होती है, ये वाली, ये वाली कर्व होती है सैचुरेशन कर्व। जब सैचुरेटेड एयर होगी तो पॉइंट कहां पर होगा आपका, यहां पर होगा। ये किसके लिए है, this is one point for saturated air, saturated air के लिए। अब यहां पर, यहां पर तो ये क्या है, सैचुरेटेड कर्व पे ही है, तो यही वाला टेम्परेचर आपका कौन सा है, Due Point Temperature. यही वाला टेम्परेचर आपका Due Point Temperature. और सिंपली वैसे भी मेजर करोगे तो यही टेम्परेचर आपका कौन सा है, dry bulb temperature. Simply measure करोगे तो यहां पर वही टेम्परेचर आपका ड्राई बल्ब टेम्परेचर है। इस केस में अगर आप कहोगे जी ड्राई बल्ब टेम्परेचर कौन सा है, तो इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे अभी जो टेम्परेचर है, अभी जो टेम्परेचर है, ये वाला टेम्परेचर आपका क्या है, ड्राई बल्ब टेम्परेचर। इस केस में सिंपली जो इस पॉइंट का जो टेम्परेचर होगा वो क्या होगा, ड्राई बल्ब टेम्परेचर। तो यहां पर ये ड्राई बल्ब टेम्परेचर आएगा और ये dew point temperature. But saturated condition में Due Point Temperature और ड्राई बल्ब टेम्परेचर इक्वल हो जाते हैं। सैचुरेटेड कंडीशन में पॉइंट कहां जाता है, इस कर्व के ऊपर, सैचुरेशन कर्व के ऊपर, और सैचुरेशन कर्व के ऊपर, वेपर सैचुरेशन कर्व के ऊपर अगर आ जाएगा तो वही Due Point Temperature होगा और वही आपका ड्राई बल्ब टेम्परेचर भी होगा। एक्चुअल में यहां पर दो सैचुरेशन कर्व होती है, इस पॉइंट से यहां पर जो होती है इसको बोलते हैं वेपर सैचुरेशन कर्व, और जो इधर होती है इसको बोलते हैं liquid saturation curve. Vapour saturation curve में इस तरफ वेपर होते हैं और इस तरफ वेट रीजन होता है, और लिक्विड सैचुरेशन कर्व में इस तरफ लिक्विड होता है और इस तरफ वेट रीजन होता है। वेट रीजन का मतलब लिक्विड प्लस वेपर का मिक्सचर।
तो ये, और हमने अभी थोड़ी देर पहले ये पढ़ा था कि सैचुरेटेड एयर के लिए, सैचुरेटेड एयर के लिए ड्राई बल्ब टेम्परेचर किसके इक्वल होता है? वेट बल्ब टेम्परेचर के इक्वल। तो हम कह सकते हैं कि सैचुरेटेड एयर के लिए तीनों टेम्परेचर सेम आएंगे, सैचुरेटेड एयर के लिए तीनों टेम्परेचर सेम आएंगे। तो यहां पर लिख सकते हैं for saturated air, for saturated air dew point temperature equal to dry bulb temperature equal to wet bulb temperature. तो सैचुरेटेड एयर के लिए तीनों टेम्परेचर सेम आएंगे। यहां पर हम एक चीज और डिस्कस करते हैं। क्या डिस्कस करते हैं कि आपका जो समर एयर कंडीशनर होता है, समर एयर कंडीशनर में क्या होता है कि आपकी कूलिंग भी होती है और डीह्यूमिडिफिकेशन भी होती है। इसको हम आगे भी पढ़ेंगे डिटेल में, लेकिन डीह्यूमिडिफिकेशन का मतलब क्या है? एयर से वाटर वेपर को रिमूव करना या ह्यूमिडिटी को डिक्रीज करना, उसको डीह्यूमिडिफिकेशन बोलते हैं। तो वाटर वेपर जब एयर से आपको रिमूव करने हैं, वाटर वेपर जब एयर से रिमूव करने हैं तो उस टाइम पे, उस टाइम पे जो एसी के अंदर जो कोयल लगी होती है जिसके ऊपर से आपकी एयर आ रही है ठंडी होके, उस कोयल का टेम्परेचर, उस कोयल का टेम्परेचर इस Due Point Temperature से कम होना चाहिए। वाटर वेपर को रिमूव करने के लिए कैसे? अगर सपोज करो Due Point Temperature से ऊपर है कोयल का टेम्परेचर, Due Point Temperature से ऊपर है कोयल का टेम्परेचर, सपोज करो यहां पर है आपका कोयल टेम्परेचर, कोयल टेम्परेचर अगर यहां पर है तो ये जो कूलिंग होगी आपकी इस पॉइंट तक ही होगी, यहां से कूलिंग आएगी और यहां तक ही होगी। यहां पर भी आपको पता है क्या है, वेपर है, यहां पर भी आपको क्या पता है क्या है, वेपर ही है। कंडेंसिंग तो यहां पर स्टार्ट हुई है, कंडेंसिंग यहां पर स्टार्ट हुई है। अगर कोयल टेम्परेचर को यहां भी ले आओगे Due Point Temperature पे भी, तो ये जो कर्व है यहां आकर रुक जाएगी। कंडेंसिंग जस्ट स्टार्ट होगी लेकिन कंडेंसेशन नहीं होगा। तो फिर वो कंडेंसेशन कैसे होगा वो देखते हैं। कंडेंसेशन कब होगा? जब कोयल का टेम्परेचर यहां पे होगा, ये कोयल टेम्परेचर जब होगा, यहां पर आपका कोयल टेम्परेचर होगा, तो उस टाइम पे ये कोयल का टेम्परेचर है, तो ये जो है ये पॉइंट, ये कर्व जो है आगे चलेगी, आगे चलेगी। जब इस रीजन में आ गई, जब इस पॉइंट से आगे आ गई, तो इस टाइम पे, इस टाइम पे क्या होगा, ये जो वाटर वेपर है वो कंडेंस होने लग जाएंगे। यहां पर तभी तो बोलते हैं वेट रीजन होता है। वेट रीजन का मतलब क्या है, आपको वेपर प्लस वाटर मिलता है, दोनों मिलते हैं, दोनों फेज मिलते हैं, लिक्विड भी और गैसियस भी। तो जब ये इस कंडीशन में यहां पर आने लग जाएगा तो जो वेपर्स है वो कंडेंस होके वाटर में कन्वर्ट होने लग। अगर एयर से वाटर वेपर रिमूव करने हैं तो कोयल के टेम्परेचर को इस Due Point Temperature से कम रखना पड़ेगा। तो यहां पर नोट लिख लेते हैं हम एक note, to remove, to remove water vapour from air, क्या होगा, coil temperature must be less than due point temperature. तो इसका यूज यहां पे होता है, Due Point Temperature का यूज यहां पे होता है कि Due Point Temperature से कम कोयल का टेम्परेचर करना पड़ेगा, तभी आपके वाटर वेपर रिमूव हो गए। बहुत सारे लोगों को तो यह भी नहीं पता होता कि एयर कंडीशनर से जो पानी निकलता है वो कहां से निकलता है। क्या हमने उसमें पानी डाला है? नहीं, वो जो एयर है, एयर से ह्यूमिडिटी कम हो गई, एयर से ह्यूमिडिटी को क्या किया, वाटर वेपर को रिमूव कर दिया है एयर कंडीशनर ने, और वो पानी, वो जो एयर में था पहले पानी, वो पानी आपका लिक्विड में कन्वर्ट होके बाहर निकल रहा है एयर कंडीशनर से। तो यही होता है air conditioning का काम, ह्यूमिडिटी कंट्रोल करना। और ह्यूमिडिटी कंट्रोल कैसे होती है? ऐसे ही होती है। तो आया समझ में? अभी थोड़ा और डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। अब जो हम डिस्कस करने वाले हैं ये आपके न्यूमेरिकल्स में डायरेक्टली यूज होगा। कैसे यूज होगा? आपको क्वेश्चन में, आपको क्वेश्चन में ऐसे नहीं मिला, मिलेगा लिखा हुआ कि ये पीवी है और ये पीवीएस है। प्रॉब्लम यही होती है, क्या होती है कि आपको प्रेशर गिवन है लेकिन आपको ये नहीं लिखा होगा कि ये कौन सा प्रेशर, ये पीवी है या पीवीएस है। अगर ये पता लग जाएगा तो क्वेश्चन इजी हो जाएगा, बट आपको पता ही नहीं है कि पीवी कौन सा है, पीवीएस कौन सा है, पीटी कौन सा है। तो उस केस में आपको क्या देगा, वो ये देगा कि इस टेम्परेचर के कोरस्पॉन्डिंग प्रेशर इतना है और इस टेम्परेचर के कोरस्पॉन्डिंग प्रेशर इतना है। तो फिर क्वेश्चन पूछेगा आपसे। तो वो चीज डिस्कस कर लेते हैं कि वो कैसे होती है। देखो जो पॉइंट है वो हम यहां पे मानते हैं, ये पॉइंट आपका सुपर हीटेड स्टेट में, वेपर जो है आपके सपोज करो इस पॉइंट पे है, वेपर आपके सुपर हीटेड स्टेट में है। अब अगर हम इसको सेम पार्शियल प्रेशर पे कूल करते हैं, किस पार्शियल प्रेशर पे? पीवी पे, तो जो टेम्परेचर आपका आया था कौन सा आया था? Due Point Temperature. कौन सा टेम्परेचर आया था? Due Point Temperature. तो यानी कि पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर के कॉरस्पॉन्डिंग जो टेम्परेचर होता है उसको क्या लिखते हैं? Due Point Temperature. तो हम यहां पर लिखेंगे, दो पॉइंट लिखेंगे यहां पर। पहला पॉइंट लिखेंगे saturation temperature, saturation temperature corresponding, corresponding to partial pressure of vapour, partial pressure of vapour यानी कि पीवी के कॉरस्पॉन्डिंग सैचुरेशन टेम्परेचर कौन सा होता है, इज Due Point Temperature. ये कौन सा होता है, Due Point Temperature. अब आपको पता है कि अगर इसका सिंपल टेम्परेचर देखें तो कौन सा आता है, dry bulb temperature, simply temperature आता है ड्राई बल्ब टेम्परेचर। अब एक और प्रोसेस करते हैं, यहां पर एक और प्रोसेस करते हैं। देखो ये वाली प्रोसेस जो है, ये वाली क्या है, cooling at constant PV, constant partial pressure of vapour पे ये कूलिंग हो रही है। एक और प्रोसेस करते हैं कि इसमें हम वेपर ऐड करना स्टार्ट कर देते हैं, इसमें हम वेपर ऐड करना स्टार्ट कर देते हैं सेम टेम्परेचर पे और सेम वॉल्यूम पे। जब आप वो प्रोसेस करोगे तो क्या होगा, ये वाला जो है इसका वेपर ऐड हो रहे हैं। देखो वेपर जब ऐड होंगे, वेपर ऐड होंगे तो क्या होगा, ये इसको इस तरह से समझते हैं कि ये रूम है आपका, सपोज करो ये स्पेस है, कोई भी वॉल्यूम आपने ले लिया है, इसमें पहले इतने सारे वेपर थे, पहले क्या थे इसमें, इतने सारे वेपर थे, एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं हम। अब अगर इसमें और वेपर डाल रहे हैं, अगर इसमें और वेपर डाल रहे हैं, और वेपर डालेंगे तो क्या होगा, इसमें और वेपर, और वेपर, और वेपर, और वेपर, और वेपर, और वेपर, और वेपर डाल दिए, टेम्परेचर चेंज नहीं किया और वॉल्यूम भी चेंज नहीं किया, तो और वेपर डालने से क्या होगा, इसमें जो मास ऑफ वेपर है, यहां पर जो मास ऑफ वेपर, वेपर वाला पार्ट का मास इंक्रीज हो जाएगा, और वेपर वाले पार्ट का मास इंक्रीज हो जाएगा तो प्रेशर क्या होगा, पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर वो भी इंक्रीज होगा, पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर भी इंक्रीज होगा। अब प्रेशर वाले, प्रेशर की जो, अ, कर्व्स थी फिर से आ जाते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस में, तो ये एक प्रेशर है, ये दूसरा प्रेशर है, ये तीसरा प्रेशर है, ये इस टाइप से प्रेशर है, ठीक है। और ये वाला प्रेशर, ये P1 ले लेते हैं, ये P2 और ये P3, तो P1 is less than P2 is less than P3, यानी कि P3 सबसे ज्यादा है, P2 कम है और फिर उससे कम P1 है। अगर पॉइंट यहां होगा आपका और टेम्परेचर आपको चेंज नहीं करना, क्या, क्या नहीं करना आपको, टेम्परेचर चेंज नहीं करना, ये कांस्टेंट टेम्परेचर लाइन ले लेते हैं, और इसमें वेपर ऐड करते हैं तो आपको पता है प्रेशर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो ज्यादा वाला प्रेशर कौन सा है, P2, तो P2 की तरफ जाएगा और कांस्टेंट टेम्परेचर लाइन से जाएगा P2 की तरफ, और P2 वाली लाइन ये रही और कांस्टेंट टेम्परेचर से इस लाइन की तरफ जाएगा तो ये क्या हुआ, ऐसे आएगा। फिर उसके बाद और भी वेपर ऐड कर रहे हो, फिर ये क्या होगा, और ज्यादा प्रेशर की तरफ जाएगा। तो ज्यादा प्रेशर कौन सा है, P3, ये ज्यादा है सबसे, ये, ये उससे कम है और ये सबसे कम है, तो सबसे कम से ज्यादा की तरफ जाएगा। टेम्परेचर देखो, टेम्परेचर कांस्टेंट तो यही है ना, ये temperature constant, constant temperature line पे जाएगा और ज्यादा प्रेशर की तरफ जाएगा। अगर ये कम प्रेशर की तरफ जाता तो कम प्रेशर वाली लाइन कहां होगी, यहां होगी। तो कम प्रेशर की तरफ जाता तो इधर जाता, कम प्रेशर की तरफ जाता तो इधर जाता, ज्यादा प्रेशर की तरफ जा रहा है तो इधर जाएगा। तो यानी कि ये जो यहां से, यहां से इस तरफ जाएगा, इस तरफ जाएगा पॉइंट, तो ये क्या कर रहे हैं हम, इसमें ऐड कर रहे हैं, adding vapours at constant temperature and volume, temperature and volume आपने कांस्टेंट किया है। और जब ये इस पॉइंट पे पहुंच जाएगा, इस पॉइंट पे पहुंच जाएगा, तो इस पॉइंट पे जो प्रेशर होगा वो क्या होगा, वो होगा आपका पीवीएस, क्योंकि आपने जब adding vapours at constant temperature and volume किया है तो आपका क्या हो जाएगा, ये सैचुरेशन स्टेट में हो जाएगा। और यही हमने पढ़ा था कल वाले लेक्चर में, कौन से में, रिलेटिव ह्यूमिडिटी वाले में। रिलेटिव ह्यूमिडिटी में यही कहा था कि कांस्टेंट टेम्परेचर और कांस्टेंट वॉल्यूम से जब आप वेपर ऐड करते जाओगे तो जब सैचुरेशन कंडीशन में पहुंच जाएगा वो, वही किया था। तो ये क्या कर रहा है, इस पॉइंट पे, यानी कि इस पॉइंट पे कोई ना कोई एक प्रेशर लाइन होगी, यहां पर भी कोई एक प्रेशर लाइन होगी ऐसे करके, यहां पर भी एक प्रेशर लाइन होगी। तो इस प्रेशर लाइन का जो प्रेशर होगा, इस प्रेशर लाइन का जो प्रेशर होगा, उस प्रेशर को हम क्या कहेंगे, पीवीएस। उसको क्या कहेंगे हम, पीवीएस। ये प्रेशर जो है, ये प्रेशर कौन सा है, पीवीएस। और यहां पर जो टेम्परेचर, ऐसे टेम्परेचर तो ऐसे ही आएगा ना, ये वन पॉइंट का टेम्परेचर और इस पॉइंट का टेम्परेचर भी सेम होगा। इस टेम्परेचर को हमने बोला था ड्राई बल्ब टेम्परेचर। तो अब यहां से पकड़ते हैं हम लाइन। लाइन कैसे पकड़ेंगे कि ड्राई बल्ब टेम्परेचर किसके कॉरस्पॉन्डिंग है, पीवीएस के, या ये कह सकते हैं कि पीवीएस के कॉरस्पॉन्डिंग, पीवीएस के कॉरस्पॉन्डिंग जो सैचुरेशन टेम्परेचर होगा उसको क्या बोलेंगे, ड्राई बल्ब टेम्परेचर। क्या बोलेंगे, ड्राई बल्ब टेम्परेचर। ये कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया है तो इसका मतलब आपको प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस नहीं आता है, और गारंटीड इससे अच्छा कोई आपको समझा भी नहीं पाएगा। तो यहां पर हम एक लाइन लिखेंगे, ये पहला पॉइंट था, और दूसरा पॉइंट क्या हो जाएगा, Saturation pressure corresponding to dry bulb temperature is PVS. Dry bulb temperature के कॉरस्पॉन्डिंग जो सैचुरेशन प्रेशर है उसको बोलते हैं हम पीवीएस। पीवीएस क्या था? Partial pressure of vapour under saturation condition, partial pressure of vapour under saturation condition. और इसको भी आप, जो फर्स्ट पॉइंट है इसको भी आप ऐसे भी लिख सकते हो कि saturation pressure corresponding to saturation pressure corresponding to dew point temperature is PV. यानी कि पहले वाले पॉइंट को मैं फिर से लिख लेता हूं, saturation pressure corresponding to dew point temperature is PV. PV का मतलब पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर। हमने ऐसे क्यों लिखा है? क्योंकि टेम्परेचर्स होंगे और उन टेम्परेचर्स, उन टेम्परेचर से हमें फाइंड करना पड़ेगा कि सैचुरेशन प्रेशर इसके लिए पीवी है या पीएस है, पीवीएस है। तो ये चीजें अगर हमें पता चल जाएगा तो पीवी कौन सा है और पीवीएस कौन सा है, तो हमारा क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा। तो ये हुआ आपका Due Point Temperature का कंसेप्ट। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम कुछ न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे और कुछ एक दो प्रॉपर्टीज साइकोमेट्रिक टर्म और बची हुई है वो हम डिस्कस करेंगे। तो अब आप देखना न्यूमेरिकल्स कितने इजीली सॉल्व होते हैं। तो जो भी न्यूमेरिकल आपको करवाएंगे वो भी करने होंगे आपको, क्योंकि वहीं से आपके कंसेप्ट बिल्ट होंगे। तो इस लेक्चर में इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।